नमस्कार, capital tv uttar pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। इस वक्त की बड़ी खबर कानपुर हिंसा से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां पर आज बाबा का Bulldozer गरज चुका है। जी हां, उपद्रवियों पर बाबा का Bulldozer गरज चुका है। हयात हाशमी जो कि मास्टरमाइंड था कानपुर हिंसा का, उसके घर और उसके करीबियों पर भी ये Bulldozer गरजा है और साथ ही साथ अब सहारनपुर में भी Bulldozer गरज चुका है। उपद्रवियों के जो, जो मकान है उनको ढहाया जा रहा है। इसी पर तमाम चर्चा के लिए मेरे साथ न्यूज रूम में मौजूद है कैपिटल टीवी के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, कल दंगा हुआ और अब एक्शन हो रहा है, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, दंगा तो एक सप्ताह पहले से शुरू हो चुका था, जब कानपुर में इन लोगों ने पूरी साजिश के तहत दंगा भड़काने की कोशिश की। हालांकि एक्शन योगी आदित्यनाथ की टीम ने समय पर लिया, इसलिए कानपुर भी ज़्यादा भड़क नहीं पाया, लेकिन इन लोगों की साजिश कम नहीं हुई, जबकि सख्त कार्रवाई के निर्देश उसी समय दे दिए गए थे। बता दिया गया था पुलिस को कि किसी भी तरह की रियायत नहीं दी जाएगी। अब इन लोगों को जब लग रहा है कि और कठोर कार्रवाई होनी चाहिए तो फिर तो Bulldozer चलेगा ही। जिस तरीके से कानपुर हिंसा हुई और कानपुर में जो अलग-अलग तरीके से कॉन्स्पिरेसी की गई थी, उस कॉन्स्पिरेसी के उजागर होने के बाद ये साफ तौर पर देखने को मिल रहा था कि ये हिंसा पूर्व नियोजित है, इसके लिए पहले से तैयारी की जा रही थी। तो जब गलत करोगे तो उसका परिणाम गलत ही होगा। और ये कहा जाता है कि जो गलत काम कर रहा है, अगर उसकी गलती पकड़ी जाती है तो पहले से जो उसने अपराध किए हैं सारे अपराध खोद खोद के बाहर निकाले जाएंगे। और कानपुर में यही हुआ। कानपुर में पहले उन लोगों का नाम देखा गया जो इस हिंसा में शामिल थे और उनके बैकग्राउंड देखा गया। जब जफर हयात हाशमी का जो पूरी कुंडली निकाली गई तब पता चला कि इसका कनेक्शन तो विदेशों से भी है, फंडिंग मिल रही है। उसके बाद अब ये एक बड़ा अपराधी बन गया, तो उसके मकान और जो अवैध कब्जा वाली संपत्ति है उस पर Bulldozer तो चलना ही था। उसके अलावा जो धीरे-धीरे नए-नए सबूत आ रहे हैं कानपुर से कि जो अवैध संपत्तियों पर कब्जा किए हुए है, बड़ी-बड़ी इमारतें बना चुका है, और वो सारी जमीन किसकी है? एनिमी प्रॉपर्टी वालों की, यानी कि कस्टडी में है गवर्नमेंट की, और उसको अनऑथराइज तरीके से इन लोगों ने कब्जा कर रखा है, तो उस पर भी कार्रवाई होगी। अब जब उसके ऊपर कार्रवाई शुरू हुई थी तो इसी बीच इन लोगों ने यूपी में फिर से बवाल कर दिया। दस-दस जगहों पे इन लोगों ने जो दंगे किए, हिंसा किया जुमे की नमाज के बाद, उसके बाद अब सीएम योगी आदित्यनाथ पूरी तरह से गुस्सा गए हैं। उनको लग रहा है कि बार-बार निर्देश देने के बाद, आदेश देने के बाद, कार्रवाई करने के बाद भी ये लोग सुधर नहीं रहा। तो इसका मतलब है कि अब अंतिम तरीके से प्रहार किया जाएगा। ये देखिए सामने आ रहा था कि कहां-कहां पर प्रहार किया जा रहा है, Bulldozer चलाया जा रहा है और जहां-जहां ज्यादा आशंका है हिंसा की, जिन-जिन जगहों पे लग रहा है कि अब ज्यादा हिंसा हो सकती है, वहां पर आरएएफ भी नियुक्त किए जा रहे हैं, अर्धसैनिक बलों को भी भेजा जा रहा है। और अब जो अंतिम तरीके से इन लोगों के ऊपर कार्रवाई की जाएगी वो यही है कि जितने भी आरोपी हैं वो या तो सरेंडर कर दें, या तो उनके घरों की कुर्की जब्ती होगी, या फिर उसके पुराने गलत रिकॉर्ड को भी खंगाला जाएगा। क्योंकि अब ये जो हंगामा चल रहा है ये सामान्य स्तर का नहीं माना जा सकता। इसके पीछे एक बड़ी साजिश है जो सिर्फ नेशनल लेवल पर नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। एक दिन में कई राज्यों में लगभग एक ही समय में, यानी कि जुमे की नमाज खत्म हुई, एक से डेढ़ बजे के बीच हर जगह पर दंगा फैलने लगा। अब उत्तर प्रदेश में जहां पहले से ही कानपुर में ऐसी स्थिति आ चुकी थी, उस पर कार्रवाई हो चुकी थी, फिर भी इन लोगों को ऐसा नहीं लगा कि अब सीएम योगी आदित्यनाथ जो सख्ती दिखा रहे हैं उसका कोई असर होने वाला है। अब 10-10 जगह, 12 जगह पर इन लोगों ने हंगामा किया और उसके साथ किया क्या, Prayagraj में पुलिस के ऊपर भी हमला किया। तो ऐसी स्थिति में अब एक ही उपाय बचता है कि Bulldozer चलाया जाए और सहारनपुर में Bulldozer चलाया जा रहा है, कानपुर में चलाया जा रहा है। अब इसको आगे भी अलग-अलग जगहों पर जहां-जहां से आरोपी मिले हैं, जिन लोगों का नाम है, एफआईआर दर्ज किया गया है। अभी जो सूचना मिल रही है उसके अनुसार तो 5000 से ज़्यादा एफआईआर दर्ज कर किए जा चुके हैं और इसकी संख्या 10,000 भी होगी, क्योंकि अभी बहुत सारे लोगों का नाम आना बाकी है।
राजीव जी, कहा जा रहा है क्योंकि Prayagraj की बात हो रही है तो Prayagraj का जो मास्टरमाइंड था जावेद अहमद को गिरफ्तार कर लिया है, पुलिस लगातार पूछताछ कर रही है। कहा जा रहा है ये वही शख्स है जिसने नाबालिगों को आगे किया और पथराव कराए थे।
ये पुरानी साजिश है इन लोगों की। ये तो अगर इतिहास पढ़ेंगी तो ये पौराणिक समय से मध्यकाल में भी एक वार स्ट्रेटजी हुआ करते थी मुस्लिमों की। कभी सेना के आगे गाय खड़ा कर देते थे, क्योंकि हिंदू सेना जो होती थी वो गायों पर हमला नहीं कर सकती है। कभी महिलाओं को, कभी बंदियों को, ये अलग-अलग तरीके की ये वार स्ट्रेटजी है। अब उसी वार स्ट्रेटजी को यहाँ पर ये लागू कर रहा है, क्योंकि अभी जो हिंदुस्तान है, जिसकी पुलिस व्यवस्था, प्रशासन या फिर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उसके पुलिस व्यवस्था जो है, अब वो महिलाओं और बच्चों के ऊपर तो आंसू गैस के गोले नहीं छोड़ सकती। वो ऐसी परिस्थिति जब तक ना आए कि उन लोगों को गिरफ्तार करने की नौबत आ जाए, उनको अब उनके पीछे से कोई अगर गोली चलाना शुरू कर देगा तो पुलिस को गोली चलानी पड़ेगी। अब इन चीज़ों को कहाँ कहाँ से जोड़ के ये पूरी एक तरह से जंग की स्ट्रेटजी इन लोगों ने यहाँ अपनाना शुरू कर दिया है, क्योंकि ये पूरी कॉन्स्पिरेसी उसी तरह की है। बच्चे और महिलाओं को आगे करने का मतलब है कि उसको एक शील्ड की तरह उपयोग किया जा रहा है। क्या पुलिस इन लोगों को तो भेद नहीं पाएगी और हम पीछे से हमला करेंगे, पुलिस के ऊपर पत्थरबाजी करेंगे, पेट्रोल बम फेंकेंगे। लेकिन अब जिस तरीके से नैब किया जा रहा है, इन लोगों को पकड़ा जा रहा है, तो 10 दिन के अंदर बहुत बड़ी कार्रवाई और बवाल उत्तर प्रदेश में होने वाला है। बवाल की बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जैसे ही इन लोगों की गिरफ्तारियां शुरू होती है, विपक्षी पार्टी बौखलाना शुरू कर देती है। अखिलेश यादव सड़क पर उतर आएंगे, उनको भी लगने लगेगा कि अब तो मेरा पूरा आधार ही खत्म होने वाला है। ओवैसी उधर से ही उत्तर प्रदेश की तरफ आ जाएगा, ओवैसी को लगेगा कि अब इसमें बहती गंगा में हम भी हाथ धो लें। उनको भी लगने लगेगा कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में इस बार तो कुछ मिला नहीं, लेकिन इससे आगे हम मुसलमानों को भड़काएं, बताएं कि हम तुम्हारे साथ खड़ा होने के लिए आए हैं। तो ये विपक्ष की राजनीति फिर से शुरू हो जाएगी। कांग्रेस भी मैदान में कूद जाएगी, क्योंकि कांग्रेस भी 2024 देख रही है और राज्यसभा चुनाव में भी कांग्रेस ने इसलिए उत्तर प्रदेश को इतना तवज्जो दिया, जहां उसके दो विधायक हैं, वहां अलग-अलग राज्यों से अपने जो नेता हैं उसके, उसको राज्यसभा में भेज रही है। तो 2024 की तैयारी इन लोगों की है। अब इन लोगों को, मुसलमानों को वोट लेना है, तो ये विपक्ष की राजनीति भी शुरू होगी। और लेकिन इन चीज़ों से सीएम योगी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। उन्होंने सख्त निर्देश दिए हैं कि जो भी गलत करेगा उसके खिलाफ कठोर कार्रवाई की जाएगी। और ये गलत नहीं, ये बहुत बड़ा बड़ी साजिश है और साजिश को ख़त्म करने के लिए उससे भी बड़ी कार्रवाई करने की ज़रूरत होती है और वही की जा रही है उत्तर।
राजीव जी, आज रियाज अहमद जो है उनके भी पेट्रोल पंप पर बुलडोजर चलाया गया है। योगी आदित्यनाथ लगातार बुलडोजर की कार्रवाई करवा रहे हैं। लोगों में भी ये सवाल था कि बुलडोजर कब चलेगा इन दंगाइयों पर, तो अब साफ देखा जा सकता है, हालांकि अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाया जा रहा है, लेकिन अब दंगाइयों के घरों को भी चिन्हित कर अब बुलडोजर की कार्रवाई शुरू हो गई है। इस पर क्या कहेंगे?
बे, बेसिकली देखिए, ये शुरुआत है। अवैध निर्माण पर बुलडोजर चला और पहले से भी चल रहा था। उसके बाद अभी ये जो उत्तर प्रदेश की पुलिस है उन्होंने कहा है, पुलिस ने साफ तौर पर कह दिया है कि सबके ऊपर गैंगस्टर एक्ट लगेगा, इसके बाद सबके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी उसी तरीके से जैसे गैंगस्टर गुंडों के खिलाफ कार्रवाई की जाती है। अब गुंडा एक्ट के तहत इन लोगों को जब पकड़ा जाएगा तो उसके बाद जो भागे फिरते रहेंगे, जो पुलिस के पास सरेंडर नहीं करेंगे या पुलिस इसे अरेस्ट नहीं कर पाएगी, उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। अभी तो अवैध निर्माण के खिलाफ हो रही है, लेकिन उसके बाद जो भगोड़े होंगे, जिसे भगोड़ा साबित कर दिया जाएगा, उसके खिलाफ भी Bulldozer की कार्रवाई होगी। और ये पेट्रोल पंप, ये पेट्रोल पंप के लिए तो पहले से ही बात चल रही थी और इसका इन लोगों का हाथ भी है पूरी तरह से। जो पेट्रोल बम बनाए जाते हैं ये इन्हीं पेट्रोल पंप से लाया जाता है, जबकि पूरी तरह से कहा गया है, इंस्ट्रक्शन है पेट्रोल पंप वालों को कि कभी भी आप बोतल में पेट्रोल नहीं बेच सकते, उसके लिए गाड़ी लाना जरूरी है आपके पास। अब बोतल में पेट्रोल या केन में पेट्रोल लेके जो जाता है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और ये बेचता है उसके खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। इसलिए पेट्रोल पंप भी सील किया गया है और अब ये कार्रवाई भी हो रही है। तो अब कुछ समय का इंतजार कीजिए, कुछ समय के अंदर इन लोगों को समझ में आ जाएगा कि हम उत्तर प्रदेश में रह रहे हैं, पश्चिम बंगाल या राजस्थान या झारखंड में नहीं रह रहे हैं, जहां पर हंगामे के बाद भी इन लोगों को से अपील की जाती है। पश्चिम बंगाल में अपील करती हैं ममता बनर्जी कि हमें बख्श दो, जाओ दूसरे राज्य में जाके हंगामा करो। झारखंड में जब स्थिति नियंत्रण से बाहर हो जाती है तो छोटी-मोटी कार्रवाई की जाती है। राजस्थान में कुछ ऐसी स्थिति है। तो कांग्रेस या फिर गैर भाजपाई जो भाजपा स्टेट हैं शासित, उन जगहों की स्थिति यूपी में नहीं है। और यही कारण है कि आप देख लीजिए, इतना हंगामा होने के बावजूद उत्तर प्रदेश में स्थिति नियंत्रण में ले आया गया, कठोर कार्रवाई हो रही है। जबकि दूसरे स्टेट में जहां इससे ज़्यादा भी हिंसा हुआ, जैसे रांची में यानी झारखंड में ज़्यादा हुआ, पश्चिम बंगाल में ज़्यादा हुआ, वहां पर थाने पर हमला किया गया, पुलिस के ऊपर भी हमला किया गया, लेकिन कार्रवाई के नाम पर अगर देखें तो उत्तर प्रदेश की सरकार कर रही है, ममता बनर्जी नहीं कर रही है। ममता बनर्जी अपील कर रही है। झारखंड की सरकार है जो उस तरह की कार्रवाई नहीं कर रही है, शांति की अपील कर रही है। तो ये अंतर है दूसरे में। और उत्तर प्रदेश में अब ये चलेगा नहीं, Bulldozer चलेगा। और फिर उसके बाद इन लोगों को सबक मिल जाएगा कि अगले कुछ सालों तक, जब तक योगी आदित्यनाथ सीएम हैं, भाजपा की सरकार है, तब तक अगर ऐसे साजिश करने हैं तो उनको एक बार नहीं, सौ बार नहीं, एक हजार बार सोचना पड़ेगा।
और राजीव जी, जाते जाते आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि मेरे मन में भी वो सवाल है, हम सबके मन में वो सवाल है, क्योंकि कहा जा रहा है कि जो फुटेज सामने आई है उसमें नीली टोपी और काले कपड़ों वालों का अहम रोल रहा है ये दंगे भड़काने में। कहा जा रहा है कि ये लोग जो है नमाज, जब नमाज पढ़ने वाले नमाजी अंदर गए थे तो मस्जिद के बाहर शराब पीकर पहले से ही वहाँ मौजूद थे, उसके बाद जैसे ही नमाजी बाहर आए तो उसके बाद इन्होंने नारे लगाने शुरू कर दिए और जानबूझकर इन लोगों ने दंगा भड़काया है, जिसमें पीएफआई और एआईएमआईएम का नाम भी आ रहा है।
देखिए, कुछ दिन पहले ही ये खबर सामने आई थी कि एक हिट स्क्वाड है, पीएफआई से उसका लिंक है, दूसरे संगठन भी उसके साथ हैं। तो ये वही लोग हैं जिसको पहले से ही कहा जा रहा है कि एक होता है हार्डकोर टेररिस्ट, आतंकवादी संगठन, जो उसके स्लीपर सेल होते हैं। वो स्लीपर सेल का काम क्या है, जब भी कोई अंजाम देना है धमाके को, आत्मघाती हमले को, तो उन लोगों को एक्टिवेट किया जाता है। ये इसी तरह से हिट स्क्वाड है जो अलग-अलग जगहों पर इन लोगों को तैयार करके रखा जाता है और जहां हंगामा करवाना है उसमें इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। पहले से ये भीड़ का हिस्सा होता है और भीड़ में कुछ लोग अगर नारेबाजी कर रहे हैं तो उस नारेबाजी को और तेज कर दो, उसके बाद बीच में से पत्थर मारो, हिंसा फैलाओ। अगर एक दो चार लोगों ने पत्थर मारे तो सौ दो सौ लोग ही पत्थर उठा लेते हैं। तो ये वही लोग हैं और उन्हीं लोगों के ये दल है, संगठन है, जिसको अब पकड़ा जाएगा, जिस साजिश का लगभग साजिश उजागर हो चुकी है और इन लोगों को धीरे-धीरे पकड़ा भी जा रहा है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए। तो बाबा का बुलडोज़र एक्शन मोड में है, लगातार बुलडोज़र चल रहा है और साथ ही साथ आज जो मास्टरमाइंड था कानपुर का हिंसा का जो मास्टरमाइंड था उसके भी घरों पर बुलडोज़र चलाया गया है और हयात के करीबियों पर भी बुलडोज़र चला है। साथ ही अब जो है सहारनपुर में जो भी हिंसक थे, जो भी दंगाई थे, उनकी संपत्ति पर भी बुलडोज़र चलना शुरू हो गया है। तो आप देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।